नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्विन और स्वागत करता हूं आज के इस वीडियो में दोस्तों Machine Learning, Data Science, Deep Learning, Overall बोला जाए, Artificial Intelligence इस टॉपिक पे इस वीडियो में एक Detail Discussion करने आलाँ आपको हर एक बात बताऊंगा जो most of the लोगों के मन में डाउट के तौर पे रह जाती हैं, हम सोचते रह जाते हैं, fantasy बनाते जाते हैं, यह जो शब्द हैं, जब भी मैं सुनता हूँ, data science, machine learning, deep learning, जब मैं पहले सुनता था, जब मुझे यह सब नहीं आता था, तो एक अलग तरीके का perception मैंने बना के रखा था, एक अलग तरीके की मैंने बना के रखी थी, आज के कुछ साल पहले, मुझे लगता था, कि क्या मुझे अगर यह सारी चीज़े आती, तो शायद मैं भी कहलाता है, एक skillful इंसान, आखिर क्या फायदा है इन domains का, और आखिर लोग इस domain में क्या कर रहे होते हैं, जो इतने पैसे चाप रहे हैं आ सबसे जादा जो पैसे मिलेंगे लोगों को इसी field में मिलने वाले हैं, तो दोस्ता ऐसा क्या होता है machine learning, data science, deep learning में इस वीडियो में आपको बताऊंगा, तो ऐसा है कि जब भी आप amazon वाली site खोल रहे होते हैं, flip card खोल रहे होते हैं, तो आपने देखा होगा कुछ recommendation आपको हर कि हम एक particular app में login किये, जैसे amazon में ही login किये, हमने कुछ देखा, मिंतरा में मान लो देखा, और उसके आद फिर हम गए Instagram पे, Facebook पे, तो वहाँ पे भी same product की advertisement अपने को देखने को मिल रही होती है, ये सब कैसे होता है, ये सब artificial intelligence से होता है, आपने Google assistance देखा होगा, सुना होगा, Siri के साथ बात किया होगा, टेखिया, एलेक्सा के साथ बात की होगी, ये सब कैसे काम कर रही होते, ये इन ही से काम कर रही हुते है, ये किसी machine learning मौडल पे trained है, टेक है, और ये आपको output दे रही होते है, तो असलिएत में होता है, machine learning में, machine learning में एक model बनाया जाता है, वो model को data क त्रेन किया जाता है, उसको सिखाया जाता है, बिल्कुल उसी तरीके से, जिस तरीके से इंसानों को सिखाते हैं, हम अगर नहीं बताएं किसी एक छोटे से बच्चे को कि वो कुता है, वो बिल्ली है, तो वो नहीं जानेगा, जब हम उसको बता देते हैं कि ये जो है, ये कु कुट्ता होता है इस तरीके का जो चीज होता हो बिल्ली होता है तो अगली बार दूसरे टाइप का कुट्ता अगर वो देखता है थो बता देता है कि है या EAR यह तो पुद्ता है x2 तो बिल्कुल उसी तरीके से machine learning model को भी train किया जाता है, बहुत सारा धेर सारा data दिया जाता है, देखें, और उसी तरीके से deep learning है हमारे पास, deep learning advanced version आप समझ लो machine learning का है, जहाँ पर अगर आपके पास data बहुत सारा enormous data हो, तो आप machine learning model ना use करके deep learning model यूज करते हो, क्योंकि अगर data बहुत है तो deep learning model जबर्दस accuracy देगा as compared to machine learning model, लेकिन data बहुत जादर नहीं है, तो आप complex काम करने से अच्छा, आप machine learning model के पास जाओ, वो भी आपको जबर्दस accuracy देगा और जबर्दस performance वो करके देगा, ठीक हैं, तो ultimately हम machine learning में क्या करते हैं, जैसे एक और example दे आता है, N number of test कराने के बाद सब्सक्राइब बहुत सारे input होते हैं, कि उसका blood sugar level इता है, उसका glucose है, मतलब N number of input उसके आए, अब वो input अगर मैं किसी machine learning model को दे दूँ, और वो machine learning model मुझे बता दे कि इसको इस तरीके का cancer है, कितना जबर्दस्त काम हो रहा है, यहां पे, डॉक उतना accurate नहीं हो सकता, जितना model accurate हो सकता है, तो यह सारे काम, मतलब prediction वाले काम, यहां पे हम predict कर रहे हैं कुछ चीजों को, हम वहां पे कुछ सिखा रहे हैं, हम data value दे रहे हैं, और prediction कर रहे हैं, किस पे based prediction कर रहे हैं, जो भी past में learning हुई होगी, जो भी past में experience होगा, वो experience हम model क सिखाते हैं, वो experience के basis पे वो कुछ prediction करता है, और अगर आपने model जबरदस बनाया, तो वो 90%, 80%, most of the time वो सही होगा, तो इससे लोगों की बहुत help होगी, doctors की बहुत help होगी, और किसी भी domain में, farmers की भी होगी, अगर मैं एक ऐसा model बनाऊ, यही सब चीजे परचलिते हैं, यही इसने course में सिखाई है, अगर आपको मुझे से सीखना है, तो आप बिल्कुल www.knowledgegate.in पर जाके मेरे course को चेक कर सकते हो, description में भी आपको link मिल जाएगा, आप सब कुछ explore कर सकते हो, कैसा course है, वहाँ एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, एन नमबर आफ प्रोजेक् आपको, आपके हाथ में मिलेगी, और सबसे अच्छी बात, मैं वहाँ पे जिस तरीके से पताया हूँ, कोशिश किया हूँ, कि most efficient तरीके से कोई भी algorithm, कोई भी model आपको वहाँ पे सिखा सकूँ, तो इस वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं, अगर आपकी कोई query है, तो जर कमेंट बॉक्स में लिख के मुझसे पूछ सकते हैं, एंक्यू